हमारे पास इस क्वेश्चन में दिया हुआ है when the sun is directly overhead the surface of the earth receives 1.4 into ten raise to power three watt per metre square of sunlight. तो हमारे पास ये इंटेंसिटी दी हुई है यहाँ पे। Assume that the light is monochromatic with average wavelength 500 nanometer and that no light is observed in the, uh, absorbed in the between sun and earth surface. The distance between the sun and earth is, uh, 1.5 into ten raised to power 11 meter. So पहले पूछा जा रहा है calculate the number of photons falling per second on each square meter of earth surface directly below the sun. तो हम सबसे पहले फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। हमारे पास इंटेंसिटी दी हुई है, इंटेंसिटी कितनी दी हुई है, दिया हुआ है 1.4 into ten raise to power three watt per metre square, सही है। अगर आप इसे यूनिट्स ध्यान से दे रहे हो, अच्छा पहले हम वैल्यूज़ नोट डाउन कर लेते हैं। और फिर हमारे पास क्या दिया हुआ है, हमारे पास लैम्डा दिया हुआ है। लैम्डा कितना है, 500 नैनोमीटर। ये कितना हो जा रहा है, ये हो जा रहा है 500 into ten raise to power minus nine metre. और हमारे पास अर्थ और सन के बीच का डिस्टेंस दिया हुआ है जितना है 1.5 into ten raise to power eleven metre. आपने इस तरीके के क्वेश्चन पहले भी किए हैं। इसमें क्या है, पहले हम यूनिट्स पर ध्यान से देखें तो जो हमें पता है पावर क्या होता है, पावर होता है एनर्जी बाय टाइम। इसके यूनिट्स होते हैं अपने पास जूल पर सेकेंड, सही है। और इंटेंसिटी भी हम जानते हैं, ये होता है पावर बाय एरिया, सही है। अरे यूनिट्स की बात करें तो joule per second by metre square, सही है। ये कितना हो जा रहा है, ये हो जा रहा है जूल सेकेंड मीटर स्क्वायर, यहाँ तक सही है। अब तुम जानते हो जूल पर सेकेंड क्या होता है, वॉट होता है। तो अपने पास ये आ, मैं ये क्यों बता रहा हूँ तुम्हें, ये देखो वॉट पर मीटर स्क्वायर। मैं ये कह रहा हूँ कि इन दिस केस जो हमारी इंटेंसिटी है can be treated like energy, सही है, क्योंकि इसमें आ, पावर भी है। बेसिकली हमारे पास जो एनर्जी के यूनिट्स होने चाहिए ना यहाँ पे, वो मौजूद है। तो हम इसे जो इंटेंसिटी है यहाँ पे, हम उसे अपनी एनर्जी की तरह ट्रीट कर सकते हैं, सही है। सो फर्स्ट पार्ट तो हम सॉल्व कर देते हैं यहाँ पे। सो, अगर मैं बोलूँ एनर्जी ऑफ वन फोटोन, ये होता है एच सी बाई लैम्डा, सही है, फॉर वन फोटोन। ये कितना है, फॉर वन फोटोन।
पर अगर अब मैं तुमसे बोलूँ कि for n number of photons जो कि हमें फाइंड, फाइंड भी करना है, सो ई कितना हो जा रहा है एन एच सी बाई लैम्डा। ये क्या है अपने पास for n number of photons, for n photons, सही है। और हमें ये ही एन फाइंड आउट करना है। तो यहाँ से तुम कह सकते हो कि जो हमारे पास एन है वो कितना हो जा रहा है E by lambda over H C. अब मैंने तुम्हें बताया कि जो ई है वो आई के बराबर है, सो ये फॉर्मूला बन जा रहा है अपने पास यहाँ से, सही है। अब बस हमें बस वैल्यू डाल दी, इसे सॉल्व करना है। तो एन कितना हो जाएगा, आई दिया हुआ है, लैम्डा भी दिया हुआ है, एच और सी की वैल्यू तो हमें पता ही है, और सी होता है स्पीड ऑफ लाइट, सही है। सो यहाँ से सॉल्व करने पे जो हमारा, अ, एन आ जाएगा वो हो जाना चाहिए three point five into ten raise to power twenty one, सही है। तो इस एन का मतलब क्या है, ये एन हमें उन्होंने बताया है, हमें क्वेश्चन में बोला गया है number of photons fall in per second on each square metre of the earth surface directly below, सही है। तो मतलब ये बेसिकली स-, अ, वन सेंटीमीटर स्क्वायर है, सही है। हमें ये वैल्यू बताई गई है कि मतलब अर्थ के सरफेस पे वन सेंटीमीटर, अ, क्या जो अपने पास एरिया है एट सेकेंड में, वन सेकेंड में वन मीटर स्क्वायर पे नंबर ऑफ फोटॉन्स फॉल कर रहे हैं। अब इसी तरीके से बी पार्ट हमसे पूछा गया है और हमें बी पार्ट में क्या बोला जा रहा है, how many photons are there in each cubic metre near the earth surface at any instant. So हमारे पास पहले क्या था, वन सेंट एस सेंटीमीटर स्क्वायर में था। अब तुम जानते हो, मान लो तुम, अ, अ, तुम ऐसे अज्यूम कर सकते हो कि ये तुम्हारे पास कोई सरफेस है, सही है। अभी तुमने कितने में बताया था, तुमने इस सरफेस पे बताया था कि कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स यहाँ पे फॉल कर रहे थे, सही है, in one centi in one second. अब तुम्हें बताना है, मान लो कुछ इस टाइप में, अगर तुम इसे थ्री डी अज्यूम करोगे तो ये वाला जो सरफेस है ना, ये वाला पोर्शन, इसकी वैल्यू तुम पहले ही बता चुके हो कितना आया था ये, ये था three point five into ten raise to power twenty one, सही है। अब तुमसे पूछा जा रहा है इस पूरे एंटायर सरफेस में कितना, अ, फोटोन है वो फॉल कर रहा है। सो तुम्हें ये बात पता है कि वन सेंटीमीटर स्क्वायर में तुमने बताया थे वैल्यू कितनी थी, three point five into ten raise to power twenty one, सही है। अब तुम्हें नंबर ऑफ फोटॉन्स बताने हैं इन इन, इस पूरे होल सरफेस में, सही है। सो तुम्हें पता है एन कितना हो जा रहा है, एन हो जा रहा जितनी तुमने ये वैल्यू फाइंड आउट की है इसे स्पीड ऑफ लाइट से डिवाइड कर दो, सही है। तो ये हो जा रहा है three point five into ten raise to power twenty one divided by speed of light three into ten raise to power eight. कितना आंसर आ जा रहा है, ये हो जा रहा है one point two into ten raise to power thirteen, सही है। अब इसी तरीके से जो हमारा सी पार्ट है उसमें पूछा जा रहा है how many photons does the sun emit per second, मतलब नंबर ऑफ, uh, वन सेकेंड में सन कितने एमिट कर रहा है फोटोन। ये जो क्वेश्चन है, जो सी पार्ट है, तुमने इसे स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी वाले क्वेश्चन, uh, चैप्टर में भी बता, बनाया हुआ है। सो तुम्हें पता है हम कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं यहाँ पे, ये होता है N for number of photons, ये जिसे बराबर है, ये है वॉल्यूम पर मीटर क्यूब, सही है, इंटू फोर पाई आर स्क्वायर। जी वो स्फेयर टाइप में आता है ना अपने पास, तो इसीलिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं यहाँ पे, सही है। तो ये कितनी वैल्यू आ जाएगी अपने पास, ये हो जाना चाहिए, मतलब हम इस तरीके से इस वैल्यू को सॉल्व कर सकते हैं। सो हम जानते हैं कि हमारे पास एन कितना आ रहा है, एन है अपने पास, अ, three point five into ten raise to power twenty one. ये जो एन है अपने पास, ये क्या है, ये है वॉल्यूम पर मीटर स्क्वायर, सही है। अब तुम्हें एन बताना है exact value in this case जो एन आने वाला है, तो एन आ जा रहा है three point five into ten raise to power twenty one into four pi की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, सही है। और जो डिस्टेंस है तुम्हारे पास सन और, अ, अर्थ के बीच में वो दिया हुआ है one point five into ten raise to power eleven, और इसा होल शेयर करना है। सो जब तुम इसे सॉल्व करोगे तो तुम्हारे पास इतना आ जाएगा nine eight nine one into ten raise to power forty one. So N आ जाना चाहिए तुम्हारे पास nine point eight nine one into ten raise to power forty four. So यही तुम्हारे पास, अ, नंबर ऑफ फोटॉन्स हो जाएगा इन दिस केस। इस एन से कंफ्यूज मत होना, ये एन वॉल्यूम पर मीटर स्क्वायर के लिए था, सही है। ये हमारा एक्चुअल एन है जो हमें इस पार्ट में सॉल्व करना था, सही है। तो इसी तरीके से हमारे तीनों पार्ट सॉल्व हो जाते हैं।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।